नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती। लालू परिवार के लिए आज का दिन बहुत बड़ा है, या यूं कहें कि आज फैसले की घड़ी भी हो सकती है, क्योंकि लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tej Pratap yadav और उनकी बड़ी बहू Aishwarya Rai के तलाक का मामला आज फिर से कोर्ट में होगा। और आज के दिन यानी कि 28 जून के दिन Patna High Court उन्हें आमने-सामने बिठाकर सवाल जवाब करेगी। उनसे पूछा जाएगा कि क्या वे अपनी शादी को एक और मौका देना चाहते हैं। आज Aishwarya Rai और Tej Pratap yadav दोनों को कोर्ट ने बुलाया है। क्या कुछ होगा, चलिए आपको बताते हैं। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के परिवार के लिए मंगलवार का दिन अहम साबित हो सकता है। दरअसल बिहार के पूर्व मंत्री और लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tej Pratap yadav और उनकी बड़ी बहू Aishwarya Rai के तलाक से जुड़े मामले में आज अंतिम काउंसलिंग होनी है। Patna High Court ने 28 जून को इन दोनों की आखिरी काउंसलिंग की तारीख मुकर्रर की थी। ऐसे में माना जा रहा है कि आज का दिन इस केस के लिए अहम होगा। माना यह भी जा रहा है कि आज यानी कि मंगलवार को Tej Pratap yadav और ऐश्वर्या एक दूसरे के आमने-सामने होंगे और यह तय करेंगे कि दोनों भविष्य में साथ रहेंगे या फिर हमेशा हमेशा के लिए अपनी राहें अलग कर लेंगे। Patna High Court से मिली जानकारी के मुताबिक न्यायाधीश आशुतोष कुमार और न्यायाधीश जितेंद्र कुमार की डिवीजन बेंच इस मामले को देख रही है। काउंसलिंग के दौरान Tej Pratap yadav और ऐश्वर्या को आमने-सामने बिठाकर कोर्ट उनकी राय जानेगी कि वे दोनों साथ रहना चाहते हैं या फिर नहीं। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप और ऐश्वर्या की शादी 4 साल पहले 12 मई 2018 को काफी रॉयल अंदाज में हुई थी और पटना में ये शादी चर्चा का विषय बन गई थी, क्योंकि ये दो-दो मुख्यमंत्री रहे लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी के बड़े बेटे की शादी थी। इन दोनों की शादी में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत कई बड़े नेता और हजारों समर्थक शामिल हुए थे। शादी के कुछ महीने के बाद ही दोनों के रिश्तों में खटास आने लगी, जो बाद के दिनों में इतनी बढ़ गई कि दोनों एक दूसरे को देखना तक नहीं चाहने लगे और फिर ये मामला घर की दहलीज से निकलकर कोर्ट तक पहुंचा। एक दिन Aishwarya Rai अचानक अपने ससुराल से रोते बिलखते बाहर आ गई और मीडिया के सामने राबड़ी देवी, मीसा भारती के साथ साथ Tej Pratap yadav को खूब बुरा भला कहने लगी। इसके बाद एक दिन अचानक तेज प्रताप ने पटना के फैमिली कोर्ट में अपनी पत्नी Aishwarya Rai से तलाक लेने संबंधी आवेदन फाइल कर दिया। तेज प्रताप के इस फैसले ने सभी को चौंका दिया था और अब सबकी नजर आज यानी कि 28 जून पर टिक गई है कि Tej Pratap yadav और ऐश्वर्या अपने वैवाहिक जीवन को लेकर क्या फैसला लेते हैं, क्योंकि आज Patna High Court में Tej Pratap yadav और Aishwarya Rai के लिए अपनी शादी को बचाने का अंतिम मौका है।
आज आखिरी काउंसलिंग होगी, दोनों को आमने-सामने बिठाया जाएगा, तमाम चीज़ें याद दिलाई जाएंगी और तरह-तरह के सवाल किए जाएंगे और अंततः पूछा जाएगा कि क्या अब आपको सच में अलग होना है या फिर साथ रहने का एक और मौका चाहिए। सच में आज लालू परिवार के लिए फैसले की घड़ी साबित हो सकती है, क्योंकि लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tej Pratap yadav की शादी का मामला आज फिर से कोर्ट में होगा। अब देखना है कि इस रॉयल शादी का अंत होता है या फिर एक नई शुरुआत होती है, क्योंकि आज Patna High Court में जो कुछ भी होगा वो इस मामले में बहुत अहम होने वाला है। आप Live Cities के साथ बने रहें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।